मनिपूर हिंसा में अब अमेरिका का दखल अंदाज कॉंग्रिस को रास नहीं आया ये ओफर बीजेपी का क्या होगा स्टैंड भारत में इस वक तीन ही मुद्दे हैं जो चर्चा में हैं महराज, टमाटर और मनिपूर हम बात करेंगे मनिपूर की मनिपूर तीन महिनों से सुलग रहा है और ऐसी आग लगी है कि केंदर सरकार भी बुझाने पारी है वहां के रहने वालों और विपक्ष का सीधा सरल सवाल है कि मुद्दे पर अभी तक प्रधान मिंत्री जी क्यों चुप हैं देश-विदेश की यात्रा कर रहे हैं लेकिन मनिपूर को लेकर चुपी साधी हुई है उनकी कमी पूरी करने हाला कि ग्रह मंत्री अमिट शाह मनिपूर गए थे लेकिन परिराम निकला शूने अब प्रश्न ये है कि जो काम राजी सरकार मोदी जी और अमिट शान इसे नहीं हो पा रहा है कि अब वो काम अमेरिका करेगा भारत के आंतरिक मुद्दों पर अब अमेरिका की दिखल अंदाजी हो रही देश की हिंसा को अमेरिका शान करेगा ये सब सुनने में नहीं आ रहा है वो भी बताएंगे लिकिन सबसे पहले सुनिये कि अमेरिका के डिप्लोमाट का क्या कहना है ये तो सुन लिया अपने अमेरिका का पक्ष अब कॉंग्रस पर आते हैं कॉंग्रस आंसर्द मनिश तिवारी का कहना है कि अमेरिका में भी तो धडले से बोली बारी होती है तब भारत तो नहीं कहता कि आओ भईया हमसे सीखो मनिश तिवारी यहीं पनी रुके उन्होंने एरिक को और भी नसीहते दी खुदी सुनिये कि उन्होंने क्या कहा है कि नहीं कहा कि हमसे आप सीख लीजिए कि किस तरह से उसको उस पे नियंतरन पाये जाए वह भी तो एक मानवियत रास्ती है अम्रीका में रंग भेद को लेकर दंगे होते हैं वह भी एक मानवियत रास्ती है हमने कभी नहीं कहा कि हम आप अंत को पंत निर्पेक्षता की सीख देंगे मुझे याद है कि 1990 के दशक में जब शरी मती रॉबिन रैफल बहुत जम्मू कश्मीर के उपर उगर रहती थी तो जो अमरीकी राजदूत हैं रहे दो तीन राजदूत जो रहे यहां पे यहां पे वो बहुत ही संयम से अपने बयान देते थे बहुत ही एक नपे तुलिये शब्दों का इस्तेमाल करते तो तो शायद जो नए अमरीकी राजदूत आएं हैं जो भारत अमरीका रिष्टों का इतिहास रहा है उसको उनको संग्यान में लेना जरूरी है वैसे तो केंदर सरकार देश के आंधरिक मामलों को लेकर काफी सकत रहती है विदेश में बेजेपी को आंधरिक विवादों पर बात करते हुए कभी देखा या सुना नहीं गया है अब ऐसे में जब कोई विदेशी राज्टूत हारत को सला देता है तो सरकार का जवाब द देखना भी दल्चस्थ होगा हाला कि आभे तक प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है अगर ऐसा होता है तो माप तक अबर्ज जरूर आएंगे तब तक बने रहें जनसत्ता किसा